जिस तरह से कैंसर का कोई इलाज नहीं है, उसी तरह से बिहार में शराबबंदी का कोई इलाज नहीं है। नीतीश कुमार क्या नहीं किए? कोई कोर कसर छोड़े हैं क्या? स्पेशल टीम बनाए हैं जिसका नाम दिया गया है ए एल टी एफ, यानी एंटी लीकर टास्क फोर्स। अब ये जो टीम बनाया गया, अब ये टीम शराब बेचवाने में इन्वॉल्व है। अब बताइए, जिसको भी लगा रहे हैं वही शराब के तस्करी करने में लग जा रहा है। अब कोई बचा नहीं है। नीतीश कुमार के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है कि शराबबंदी को वो सफल बना लेंगे, कोई ऑप्शन नहीं बचा है। अब अगर इसके बाद भी नीतीश कुमार ये कहते हैं कि हम शराबबंदी सफल बना लेंगे, तो ये जिद है, इसके सिवा कुछ नहीं है। पिछले कुछ रिकॉर्ड अगर आपको दिखाएं तो आप चौंक जाएंगे। अब तक जो हुआ कि आपने ये सुना था सोनबरसा थाना में थाना इंचार्ज को निलंबित किया गया, जेल भेजा गया, इसमें कई लोग उनके साथ मिले हुए थे। इसके अलावे स्कॉर्पियो का बदल देना, पूरा ट्रक को गायब करा देना, टू व्हीलर को गायब करा देना, कई सारे मसले आपने सुना होगा। अब ये जो ए एल टी ए प्रभारी अरविंद कुमार दोहरे की जो लापरवाही है, इनकी जो कार्यशैली है, इसको गंभीरता से लेते हुए एसपी ने इन्हें निलंबित तो कर दिया है। दोहरे पर शराब और दोहरे यानी उनका सरनेम है अरविंद कुमार दोहरे, इनके ऊपर आरोप है कि शराब और नशीली दवाओं को तस्कर, तस्करी करने में तस्करों को संरक्षण दे रहे हैं ये। अब बताइए, और सबसे ज़्यादा दिक्कत इस बात का है कि शराब तो अब ये मामूली बात रह गई है, शराब से ऊपर आइए, ड्रग्स, ड्रग्स का कारोबार फैल रहा है बिहार के अंदर और उसको संरक्षण दिया जा रहा है। उसको पकड़ने के बजाय, उसे रोकने के बजाय चंद पैसों के लिए ये पुलिस वाले स्पेशल टास्क फोर्स और क्या-क्या जो भी बनाया गया है, ये चंद पैसों के लिए इन सबको संरक्षण देकर बिहार को उड़ता बिहार बनाने में लगे हैं। नीतीश कुमार, आपका शराबबंदी बिहार के लिए अब नासूर बन गया है। अब बताइए कि जिसे स्पेशल टीम बनाकर तैनात किया गया और वही संरक्षण देने लग गया। इससे पहले भी एक मामला हमने आपको बताया था कि जो उत्पाद विभाग के अधिकारी हैं वो क्या कर रहे थे, उत्तर प्रदेश से जो गाड़ी बिहार आता है उस गाड़ी को उनको पता हो जाता था, जो माफिया है संपर्क में थे उनके, कि ये गाड़ी हमारा जा रहा है, इसमें इतना शराब है, इसको आपको पार कर देना है। बिना चेक किए उसे बिहार के अंदर जाने दिए। ये चल रहा था। तो किस पे भरोसा करेंगे आप? कौन है? कैसे आप इस पे लगाम लगाएँगे? बहुत बड़ा सवाल है ये। और कहा यहाँ तक जा रहा है कि इसमें ये जो कमीशन होता है ना, एक गाड़ी पास करने का, ये सब फिक्स है। शराब बेचने का जो थाना इंचार्ज है और थाना इंचार्ज को जो रिपोर्ट करने वाला चौकीदार होता है, सबका रेट बंधा हुआ है बिहार के अंदर। ये जो पकड़े जाते हैं वही बताते हैं। कई बार ये सब कुछ सामने खुलकर आया है कि पैसा बढ़ाने के लिए कई बार महिलाएँ जो सामने आई वो बोली कि हम ताड़ी बेचते हैं, और ताड़ी बेचते हैं तो कहा गया कि ताड़ी बेचना बंद करो, नहीं तो दारू बेचने के जुर्म में अंदर कर देंगे, और नहीं तो इतना पैसा दो। कई बार ये केस सुनने को मिला कि पाँच हज़ार सब काम नहीं चलेगा, अब बीस हज़ार रुपया लगेगा शराब बेचना है तो। तो ये सब खेल खेला जा रहा है। थाना इंचार्ज, चौकीदार सब मिले हुए हैं, सबको पता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, लेकिन नीतीश कुमार को कुछ नहीं पता है। वो नहीं मानते हैं कि ऐसा चल रहा है। उन्हीं के एसपी सीतामढ़ी में जो जिनको भेजा गया जेल, और इसके अलावे और जो थाना इंचार्ज को जेल भेजा गया, ये उन्हीं के एसपी के नीतीश कुमार के अधीन ही आ रहा है ना ये बिहार का लॉ एंड ऑर्डर। कानून व्यवस्था नीतीश कुमार के अधीन है और उनको सब पता है कि उनके एसपी, डीएसपी, डीएम क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। इसके बाद भी वो मानने को तैयार नहीं है तो क्या कहा जाए। पहले थाना इंचार्ज, इसके बाद नहीं, पहले चौकीदार, इसके बाद थाना इंचार्ज, इसके बाद जो आबकारी विभाग के ऑफिसर हैं, इसके बाद इन सबसे काम नहीं बना तो बनाया गया ए एल टी एफ। अब ये लोग भी इन्वॉल्व हो गए। अब क्या बनाएँगे? अब क्या हर गांव में, हर शहर में जाकर खुद से इसका निगरानी करेंगे? और थाना में जब सीसीटीवी कैमरा लगाया गया कि जो शराब पकड़ कर आएगा, जो गाड़ी पकड़ कर आएगा, वो सब का रिकॉर्ड होगा, उसका सीसीटीवी फुटेज होगा। लेकिन जहां ये काम करना होता है उस कैमरे को ख़राब कर दिया जाता है, कैमरे का मुंह मोड़ दिया जाता है, कुछ भी करके सबूत को मिटा दिया जाता है।
क्या बचा है अब? कहने को क्या रह गया है अब? कुछ बचा है क्या? लेकिन इसके बाद भी बिहार में आज भी शराबबंदी कानून लागू है। अगर जनता इस कानून को तोड़े तो ये कहा जा सकता था कि जनता कानून को तोड़ रहा है तो उसे जेल भेजा जा रहा है, उसको सज़ा दिया जा रहा है। लेकिन जब उन्हीं के अधिकारी इसमें लगे हैं तो फिर ये कानून, ये आपका जो शराबबंदी कानून है, शराबबंदी का जो आपका प्लान है, कैसे सक्सेस होगा? बहुत बड़ा सवाल है। देखिए, नीतीश कुमार खुद सुशासन बाबू के नाम से जाने जाते हैं और नीतीश कुमार को अगर इन सब बातों को बताया जाए तो ऐसा लगता है ना कि जैसे 500 वाट का बल्ब जल रहा है और वहाँ पे जाकर आप 10 वाट का बल्ब जलाकर, 5 वाट का बल्ब जलाकर आप और उसे दिखा रहे हैं कि देखो रोशनी ये होता है। यानी जो खुद सुशासन बाबू हैं, जो खुद इन सब चीज़ों पे लगाम जाना अच्छी तरह से जानते हैं और लगाए भी, लेकिन इसके बाद भी जब ये स्थिति है, आपको याद होगा 2005 के पहले की क्या स्थिति थी। नीतीश कुमार आए तो सब कुछ सही हुआ, लेकिन अब जो हो रहा है और अब ऐसा ऐसे ऐसे क्राइम हो रहा है बिहार में कि जो सोच से परे है, किसी ने सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। और इन सब के पीछे जो लोग पड़े हैं वो अपना संपत्ति बढ़ा रहे हैं। न तो उन्हें बिहार से मतलब है और न सरकार से मतलब है, न सरकार के नीतियों से मतलब है, और न ये डर है कि हम पकड़े जाएंगे तो क्या होगा। ये बिहार है, यहाँ बड़े बड़े नेता, बड़े बड़े अधिकारी सबको मैनेज कर लिया जाता है। कोई डर नाम का चीज़ नहीं है, क्योंकि बिहार का ये जो जड़ है ना, काफ़ी पुराना है और सबको पता है कि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, सबको पता है। इसीलिए किसी के अंदर कोई खौफ नहीं है। जो नया टीम बनाया जाता है उसे खौफ नहीं है, जो जिसके कंधे पे पूरा थाना का जिम्मेवारी है उनको डर नहीं होता है, क्योंकि सबको पता है कि सब मैनेज हो जाएगा। और सब एग्जाम्पल जानते हैं क्या लेकर चलते हैं, लालू यादव को, कि लालू यादव क्या किए बिहार में, 950 करोड़ का घोटाला, आज क्या हुआ, 100 करोड़ खर्चा कर दिए केस मुकदमा लड़ने में, आज मौज कर रहे हैं, सिंगापुर घूम रहे हैं, पूरा भारत घूम रहे हैं, पूरी दुनिया घूम रहे हैं। अपनी संपत्ति को आज जो एक साधारण परिवार जो माड़ भात चटनी भात खाकर राजनीति करने की बात करता था, जो कहता था कि हम हम तो सुबह माड़ भात चटनी खाकर निकलते हैं, राजनीति करते हैं, आज वो क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, कहाँ रहता है, किसी से छिपा हुआ नहीं है। और यही एग्जाम्पल दे रहे हैं ये सब कि क्या होगा, करोड़ों का घोटाला कर लेंगे, क्या होगा, इससे ज़्यादा क्या होगा, कुछ नहीं होता है। यहाँ का जो संविधान है इसमें वो उतना दम नहीं है कि किसी बड़े तस्कर को, किसी बड़े घोटालेबाज को जेल में बंद करके रखे, दम ही नहीं है। अगर दम होता तो आज लालू यादव जेल से बाहर नहीं होते। 950 पचास करोड़ घोटाला जो हुआ उसका रिकवरी हो गया होता। और यही एग्जाम्पल देकर बिहार में ये क्राइम किया जाता है। लोग यही कहते हैं कि क्या हुआ, लालू यादव घोटाला कर लिए, क्या हो गया। कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें एक राजस्व अधिकारी शराब पार्टी करते हुए क्या बोल रहे हैं कि घोटाला किया, चारा घोटाला किया, कहाँ है आज, जेल से बाहर है, मौज कर रहा है। तो ये एग्जाम्पल दे देकर लोग ये सब क्राइम कर रहे हैं। नीतीश कुमार के पास क्या ऑप्शन है? अगर कोई है तो करें कार्रवाई।